नमस्कार friends, welcome to S G K G studies and S G K G two point two two YouTube channel classes. अभी हम आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आए हैं। जी हाँ, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए है क्योंकि आजकल रिजर्वेशन कैटेगरीज की चर्चाएं हो रही हैं। रिजर्वेशन कैटेगरी की चर्चाएं इसलिए हो रही हैं क्योंकि कुछ लोग रिजर्व कैटेगरी का मिसयूज भी करते हैं और कुछ लोग रिजर्व कैटेगरी के बारे में जानते तक नहीं है, यूज ही नहीं करते हैं। हाँ, तो इसलिए हमें क्या करना है, हमें अपनी रिजर्व कैटेगरी के बारे में जानना भी है, जहां पर आवश्यक हो अपने रिजर्व कैटेगरी को यूटिलाइज भी करना है, और जो लोग मिसयूज कर रहे हैं मिसयूज करने से उन्हें रोकना है। और ये तभी होगा जब हम अपनी अपनी योग्यता के बारे में जानेंगे, अपनी एलिजिबिलिटी के बारे में जानेंगे। यहां पर होता यह है कि ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनाने के लिए लोगों को बहुत से चक्कर काटने पड़ते हैं, ऐसा सुनने में आता है। इसलिए गवर्नमेंट जो है ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट को ऑनलाइन लेकर के आई है। अब ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र के लिए आपको किसी ब्लॉक में, किसी आ, सब डिवीजन में, किसी डिस्ट्रिक्ट में दौड़ धूप करने की आवश्यकता नहीं है। जी हाँ, घर बैठे, चाहे आप बिहार में हो और चाहे बिहार से बाहर हो, चाहे अपने स्टेट में हो चाहे अपने स्टेट से बाहर हो, कहीं भी हो, घर बैठे ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र के लिए आवेदन कर सकते हैं। कैसे? ऑनलाइन। इस सेशन में हम ई डब्ल्यू एस प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन आवेदन हेतु चरणबद्ध प्रक्रिया के बारे में बात करेंगे। ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट कैसे बनाएं, घर बैठे अपना ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट कैसे अप्लाई करें, स्टेप बाय स्टेप पूरी प्रक्रिया हम यहां पर डिस्कस करने वाले हैं। चलिए शुरू हो जाते हैं। ये देखिए क्या करना है। जितने लोग कंप्यूटर यूजर्स हैं, मोबाइल यूजर्स हैं, उनको पता है क्रोम होता है, गूगल हो गया, क्रोम हो गया, मोजिला फायरफॉक्स हो गया, ये जनरली हम लोग वेब ब्राउजर्स यूज करते हैं। सो आप गूगल में जाइए, क्रोम में जाइए, मोजिला फायरफॉक्स में जाइए, किसी भी वेब ब्राउजर में जाइए और जा करके हमें ये टाइप करना है। ये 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 लगभग अपने से आ जाता है, service online dot Bihar dot G O V dot in, इतना हमें टाइप करना है। कहां पे टाइप करना है ये भी देख लीजिए। ये गूगल आपका खुल गया, ये आपका गूगल खुल गया। तो आपके पास दो ऑप्शन है सर्च करने के।
एक तो कुछ लोग सीधे यहीं पे टाइप कर देते हैं, इस जगह को यू आर एल कहते हैं, uniform resource locator, U R L कहते हैं इस जगह को। तो कुछ लोग यहीं पे टाइप कर देते हैं और सीधे डायरेक्ट हो जाते हैं उस साइट पे, और नहीं तो यहां पर तो टाइप कर ही दीजिए, यहां पर टाइप कर दीजिए services service online dot Bihar dot G O V dot in, यहां पर टाइप कर दीजिए, पहुंच जाएंगे आप। देखिए यहां पर टाइप हमने कर दिया, ये जैसे हम टाइप करेंगे यहां पर हाइपर लिंक आ जाएगा, इसको क्लिक करते ही ये उस साइट पर लेकर चला जाएगा। तो या तो यहां पर टाइप कर देते हैं, नहीं तो दूसरा ऑप्शन ये है कि यहां पर टाइप कर दें। टाइप करते ही और एंटर दबाते ही, टाइप कीजिए और एंटर दबाइए, टाइप करते ही एंटर दबाते ही हमें ये साइट मिल जाता है। ये है बिहार सरकार का साइट, ये है लोक सेवाओं का अधिकार एवं अन्य सर्विसेज पर अप्लाई करने का साइट। इस साइट पे हमें पहुंच जाना है। अगर इस साइट पर हम पहुंच गए, हमारा पच्चीस परसेंट काम हो गया। अब आइए इस साइट पर थोड़ा सा नजर डाल देते हैं। ऑनलाइन आवेदन दें, लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं, अन्य सेवाएं, बाह्य सेवाएं, नागरिक अनुभाग, रिपोर्ट अनुभाग, स्वयं सहायता अनुभाग, ऐसे सब इसमें टैब लगे हुए हैं। हाँ, अब हम देखते हैं ये लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं, थोड़ा सा इसको बड़ा कर देते हैं। ये देखिए, लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं क्या क्या इसमें है। सामान्य प्रशासन विभाग, योजना एवं विकास विभाग, श्रम संसाधन विभाग, गृह विभाग। सो ये फर्स्ट वाले को जैसे क्लिक करेंगे, लोक सेवा, ये टैब है ना, लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं हैं, इसके अंदर में चार यहाँ पर टैब लगे हुए हैं। ये प्लस वाला है ना, इसको जैसे क्लिक करने से ये आगे एक्सपेंड हो जाता है। सो यहाँ पर चार सेवाएं, सामान्य प्रशासन विभाग, योजना एवं विकास विभाग, श्रम संसाधन विभाग, गृह विभाग। हाँ, हमें किससे काम है? हमें सामान्य प्रशासन विभाग, सामान्य प्रशासन विभाग से हमें काम है। देखिए कैसे करते हैं। ये जो पहला वाला है ये सामान्य प्रशासन विभाग है। यहां पर ये मैंने इंडिकेटर लगाया है, वहां पर ये इंडिकेटर होता नहीं है। तो ये सामान्य प्रशासन विभाग हमने क्लिक किया। इसको जैसे क्लिक करें, आप तो यहां भी क्लिक कर सकते हैं, नहीं तो प्लस पर भी क्लिक कर सकते हैं। इसको जैसे क्लिक करेंगे one two three four five six, six इसमें अलग से टैब आ जाते हैं। क्या क्या आते हैं? आवासीय प्रमाण पत्र का निर्गमन, सो डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनाना है, यहीं से बनेगा। जाति प्रमाण पत्र का निर्गमन, कास्ट सर्टिफिकेट बनाना है, यहां से बनेगा। आय प्रमाण पत्र का निर्गमन, इनकम सर्टिफिकेट बनाना है, यहां से अप्लाई करना है। नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र, सो जो लोग नॉन क्रीमी लेयर में है, किन के लिए लागू होता है? ओ बी सी वालों के लिए, उनको लिए यहां पर हो जाएगा। नॉन क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र का निर्गमन केंद्र सरकार के प्रयोजनार्थ, ये बिहार सरकार के लिए, ये केंद्र सरकार के लिए। और और आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आय एवं संपत्ति प्रमाण पत्र का निर्गमन, ये जो है ई डब्ल्यू एस के लिए। हमें यहां पर क्लिक करना है, यहां पर भी टच कर सकते हैं, यहां पर भी टच कर सकते हैं, दोनों में से कहीं पर भी क्लिक कर देंगे तो क्लिक करते ही ये लास्ट वाला है, लास्ट वाले को क्लिक करते ही क्या आ गया, ये लास्ट वाला है, इसको क्लिक किए और आ गया आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए आय एवं संपत्ति प्रमाण पत्र का निर्गमन, यही करना है ना। तो ये तीन स्तर पे होता है, थ्री लेयर्स पे होते हैं। अंचल स्तर ब्लॉक लेवल पे, अनुमंडल स्तर सब डिवीजन लेवल पे, जिला स्तर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। अच्छा यही होगा कि अंचल स्तर पर इसे बनवाया जाए। हाँ, सो हमें क्या करना है, अंचल स्तर ये जो आपको ब्लू कलर का दिख रहा है इसको क्लिक कर देना है। जैसे हम अंचल स्तर को यहां पर क्लिक करते हैं क्या आ जाएगा, फॉर्म आ गया। जी हाँ, ऑनलाइन फॉर्म आपके सामने अवेलेबल है, अब उपलब्ध है, आ गया। ट्वेंटी फोर आवर, सुबह शाम दिन रात, ट्वेंटी फोर आवर ये साइट आपके लिए अवेलेबल है। चलिए इसको भरना देखते हैं, सीखते हैं कैसे भरते हैं। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग का प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति तथा सामाजिक एवं शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्ग हेतु लाभ आरक्षण अंतर्गत आच्छादित नहीं है। अर्थात ये जो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है ये S C, S T, O B C creamy layer के लिए नहीं है। ये ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट उनके लिए है जिनके लिए कोई रिजर्वेशन नहीं है। एस सी का तो पहले से रिजर्वेशन है, एस टी का तो पहले से ही रिजर्वेशन है, ओ बी सी का पहले से ही रिजर्वेशन है। तो जिसका रिजर्वेशन नहीं है उसके लिए है ये। सो अनुरोध है एस सी, एस टी और ओ बी सी वाले इस पर ट्राई ना करें, उनके लिए अलग से फॉर्म है, राइट। चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले प्रमाण पत्र का प्रारूप, भाषा आपको चुनना है। सिलेक्ट सर्टिफिकेट फॉर्मेट, जो सर्टिफिकेट मिलने वाला है वो आपको किस भाषा में चाहिए, हा? उसके बाद से जेंडर अपना चुनना है। जेंडर में तीन जेंडर आजकल हो गए हैं, पुरुष, स्त्री और तृतीय लिंग। अभिवादन सैल्यूटेशन चुनना है। Name of the applicant English में और आवेदक आवेदिका का नाम हिंदी में, दोनों में होना चाहिए। जन्म तिथि यहां पर सिलेक्ट करना है और यहां पर आधार नंबर लिखना है। जब भाषा की बात आती है तो भाषा हमारे पास दो ही उपलब्ध है, हिंदी और इंग्लिश। सो यहां पर जैसे क्लिक करेंगे हिंदी इंग्लिश दो ऑप्शन आएगा। बाय डिफॉल्ट हिंदी रहेगा, आप अगर अल्टरनेट इंग्लिश चाहते हैं चुन सकते हैं। फिर लिंग चुन लीजिए। लिंग चुनने के बाद से अभिवादन आएगा। अभिवादन में भी हमारे पास चार ऑप्शन है। अपने आप को श्री लिख सकते हैं, श्रीमती लिख सकते हैं, सुश्री लिख सकते हैं और कोई अभिवादन नहीं चाहते, ये ऑप्शन हमारे पास है। फिर नेम लिखना है इंग्लिश में, हिंदी में नाम लिखना है। और ये देखिए बर्थडे के लिए इसको जैसे क्लिक करेंगे, ये जो है इसको जैसे क्लिक करेंगे बर्थडे के लिए, ये टेबल खुल जाएगा। यहां पर क्लिक करेंगे तो मंथ चेंज हो जाएंगे, यहां पर क्लिक करेंगे तो ईयर चेंज हो जाएंगे। तो यहां से मंथ ईयर चेंज करके और यहां से जो डेट आपका डेट ऑफ बर्थ है उस डेट को सिलेक्ट कर दीजिए, अपने आप यहां पर भर जाएगा, फिलअप हो जाएगा अपने आप यहां पर। सो इस तरीके से ये फर्स्ट पेज आपका हो गया, बहुत आसान है। चलिए दूसरा पेज बढ़ते हैं। दूसरा पेज जो है अपने स्टेट का नाम लिखना है, जिला का नाम सेलेक्ट लिखना नहीं है, सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करना है, लिखने का ऑप्शन नहीं है। जहां पर भी ऐसे ऐसे ड्रॉप डाउन होगा, ऐसे एरो होंगे, ऐसे एरो होंगे, ऐसे एरो होंगे, वहां पर सिर्फ सेलेक्ट करना है। जहां पर एरो नहीं है वहां पे सिर्फ लिखना है, टाइप करना है। सो स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लीजिए, सब डिवीजन सेलेक्ट कर सकते हैं, ब्लॉक सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर स्थानीय निकाय का प्रकार आपका, आप ग्राम पंचायत में आते हैं, नगर परिषद में आते हैं, नगर निगम में आते हैं, नगर पालिका में आते हैं, सेलेक्ट कर लेना है। अगेन ग्राम विलेज पंचायत जो है, ग्राम पंचायत, उसको सेलेक्ट करना है, उसका नाम क्या है, अपने गांव का नाम लिखना है, अपने पोस्ट ऑफिस का नाम लिखना है। जब स्टेट हम क्लिक करेंगे, सेलेक्ट करेंगे, तो इसमें आपके पास एक ही ऑप्शन आएगा, बिहार, दूसरा ऑप्शन नहीं आएगा।
इंडिया के बाकी स्टेट का ऑप्शन यहां पर नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? कॉमन सेंस की बात है। हम जो है service online dot Bihar dot gov dot in पर जो है, तो यहां पर तो सिर्फ बिहार का ही ऑप्शन होगा ना। अगर यहां पर हम बिहार नहीं टाइप किए होते तो शायद ऑल इंडिया का ऑप्शन होता, लेकिन हम जिस साइट पे हैं वो बिहार की साइट है, तो बिहार की साइट है इसलिए यहां पर बिहार ऑप्शन दिया जा रहा है। ठीक है, जैसे इसको सिलेक्ट कर लेंगे बिहार, उसके बाद से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कीजिए। डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद से आपको सब डिवीजन सेलेक्ट करना है, फिर ब्लॉक सेलेक्ट करना है। मैं आपको करके दिखा देता हूं। देखिए, बिहार हमने सेलेक्ट कर लिया, डिस्ट्रिक्ट हमने सेलेक्ट कर लिया, सब डिवीजन हमने सेलेक्ट कर लिया और ब्लॉक हमने सेलेक्ट कर लिया। बाकी सब चीजें यहां पर लिखने लायक लिख सकते हैं, राइट। नेक्स्ट थर्ड पेज, यहां पर भी ये देखिए ये ड्रॉप डाउन है, तो यहां से हमें अपना पुलिस स्टेशन सेलेक्ट करना है। पुलिस स्टेशन सेलेक्ट करने के बाद से पिन कोड टाइप करना है, होल्डिंग नंबर टाइप करना है, सर्किल नंबर टाइप करना है। और देखिए यहां पर क्या है, क और ख है, इस क ख में से कोई एक सेलेक्ट करना है। केंद्र हेतु अनुसूचित अन्य पिछड़ा वर्ग एवं बिहार हेतु अनुसूचित अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग तथा अत्यंत पिछड़ा वर्ग की सूची में सूचीबद्ध नहीं है। बिहार हेतु आपको अप्लाई कहां पे करना है, सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए कि स्टेट गवर्नमेंट के लिए? अगर बिहार के लिए अप्लाई करते हैं तो इसको ख आपके लिए सिलेक्ट करना है। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको क सेलेक्ट करना है। बस आप इसमें यह बता रहे हैं कि मैं कहां पे यूज करने जा रहा हूं, स्टेट गवर्नमेंट के लिए कि सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए। उसके बाद अपनी जाति का नाम यहां पर सेलेक्ट करना है, टाइप नहीं करना है, सेलेक्ट करना है। फिर फादर का नेम इंग्लिश में भी और पिता का नाम हिंदी में भी, माता का नाम इंग्लिश में भी, माता का नाम हिंदी में भी। जब हम जाति सेलेक्ट करते हैं तो हमने देखा कि जाति सेलेक्ट करते समय इसमें इतने ऑप्शन हैं, अन्य, ब्राह्मण, राजपूत, भूमिहार, कायस्थ, सैयद, शेख, पठान, खत्री, सिंधी। सिर्फ इतनी जातियों के जो लोग हैं उन्हीं के लिए ये ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है। क्यों? क्योंकि इनको किसी भी प्रकार का आरक्षण नहीं है। इन इनके अलावा ध्यान दीजिए, इस जाति के अलावा बिहार में और जितनी भी कैटेगरी है, जितनी भी कास्ट है, उन सबके लिए रिजर्वेशन है। चाहे वो एस सी में आते होंगे, चाहे एस टी में आते होंगे, चाहे ओ बी सी में आते होंगे, रिजर्वेशन है उनके पास। इन कास्ट के अलावा जितने भी लोग हैं सबका रिजर्वेशन है बिहार में, सिर्फ इनका रिजर्वेशन नहीं है।
सिर्फ ये अनरिजर्व कैटेगरी है। और ये जो ई डब्ल्यू एस में जो टेन परसेंट गवर्नमेंट दे रही है, ये सिर्फ अनरिजर्व कैटेगरी के गरीब लोगों के लिए है, कमजोर लोगों के लिए है, इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए है। ये जो रिजर्वेशन है ये ओपन रिजर्वेशन नहीं है, ये क्लोज्ड रिजर्वेशन है। ये सिर्फ टेन परसेंट वैसे लोगों के लिए है जो गरीब है, और गरीबी का निर्धारण गवर्नमेंट ने अपने नोटिफिकेशन में किया है, हम वो बताएंगे आपको। सो, यहां पर अगर आप इनमें से किसी एक जाति में आते हैं तभी आपको ये सर्टिफिकेट मिलेगा। अगर इनमें से कोई एक जाति नहीं है तो आप चेक कर लीजिए, हो सकता है आप शेड्यूल कास्ट में आते हो, हो सकता है शेड्यूल ट्राइब में आते हो, हो सकता है ओ बी सी में आते हैं, अदर बैकवर्ड क्लास में आते हो। ठीक है, नेक्स्ट, आपका channel S G K G studies, इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। ये जो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए सर्टिफिकेट general कैटेगरी के लिए है। सरकार ने general कैटेगरी के कैंडिडेट्स के लिए टेन परसेंट आरक्षण शुरू किया है। यह उन सभी उम्मीदवारों के लिए है जो किसी भी आरक्षण जैसे O B C, S C, S T, P H किसी भी आरक्षण के अंतर्गत आते ही नहीं है। इंडिया में आरक्षण का तो बहुत बड़ा बोलबाला है, और यहां पर कुछ लोग ऐसे हैं जो किसी भी आरक्षण की श्रेणी में नहीं आते, जो किसी भी आरक्षण की श्रेणी में नहीं आते वो ई डब्ल्यू एस में आते हैं और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों से संबंधित होते हैं। सो आपका ये आगे वाला पेज, इसमें हस्बैंड वाइफ का नाम लिखना है, पति पत्नी का नाम लिखना है, ठीक है। उसके बाद से यहां पर मोबाइल नंबर लिखना, टाइप करना है, मोबाइल नंबर टाइप करना है, यहां पर ईमेल आईडी टाइप करना है। कितना सिंपल है, मोबाइल नंबर टाइप करना है, ईमेल आईडी टाइप करना है। यहां पर अपना फोटो, सेल्फ अटेस्टेड फोटो, हाँ मैं अपना फोटो है उस पर साइन कर दीजिए, उसका फोटो खींच लीजिए, उसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहे फोटो ले लीजिए उसका, और लेकर के और यहाँ पर चूज फाइल कीजिए। चूज फाइल करने के बाद से अपलोड कर दीजिए, राइट। और यहाँ पर total income of the family compulsory है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, क्योंकि टोटल इनकम अगर आठ लाख से ज्यादा है तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए एलिजिबिलिटी नहीं है। सो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है कि टोटल इनकम ऑफ फैमिली कितनी है, उसको यहाँ पर टाइप करना है। ठीक, अब सेल्फ डिक्लेरेशन देना है, स्वयं घोषणा कर रहे हैं आप। क्या घोषणा करना है?
अपना नाम हो गया, पिता का नाम हो गया, ये सब इसमें फिलअप ऑटोमेटिक आएगा वो, क्योंकि आप फिलअप कर चुके हैं। मैं सोनसो जात से संबंध रखता हूं, रखती हूं। मेरे परिवार की कुल स्रोतों, जिसमें वेतन, कृषि, व्यवसाय, पेशा आदि से कुल वार्षिक आय सो सो अमाउंट है। मेरे परिवार के पास अंचल के सिवाय अथवा इसके अतिरिक्त अन्यत्र कोई संपत्ति नहीं है, डिक्लेरेशन देना है। कई स्थानों पर स्थित परिसंपत्तियों को जोड़ने के पश्चात भी मैं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के दायरे में आता हूं, ये डिक्लेरेशन देना है। किसको किसको ये सर्टिफिकेट मिलता है, ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट के लिए कौन कौन एलिजिबल है, यहां पर लिखा है। मैं घोषणा करती हूं, करता हूं कि मेरे परिवार की सभी संपत्तियों को जोड़कर जोड़ने के पश्चात निम्नलिखित में से किसी भी सीमा से अधिक नहीं है। क्या क्या? पांच एकड़ से ज्यादा जमीन जिनके पास है वो ई डब्ल्यू एस में नहीं आते, पांच एकड़ से कम जमीन होनी चाहिए। एक हजार वर्ग फीट अथवा इससे अधिक क्षेत्रफल का आवासीय फ्लैट नहीं होना चाहिए। अनुसूचित नगरपालिका मतलब म्युनिसिपैलिटी एरिया में, शहर एरिया में, शहर में हंड्रेड गज हंड्रेड वर्ग गज से अधिक का आवासीय भूखंड, प्लॉट की बात हो रही है यहाँ पे, ये ये फ्लैट है, ये प्लॉट है, हंड्रेड गज से ऊपर का प्लॉट नहीं हो। नगरपालिका से बाहर दो सौ गज से अधिक आवासीय भू भूमंडल का प्लॉट नहीं हो। अगर ये सब नहीं है तो एलिजिबिलिटी बन जाती है और आप यहां पर डिक्लेरेशन दे रहे हैं कि मेरे द्वारा दी गई ये सभी जानकारी सत्य है। अगर इसमें कोई भी असत्य पाया जाता है तो जो भी लाभ प्राप्त किया गया है उससे वंचित किया जाएगा और इस संबंध में विधि और नियमों को अधीन मेरे विरुद्ध की जाने वाली कार्रवाई के लिए मैं उतरा उत्तरदायी रहूंगा। ये डिक्लेरेशन आपको देना है। डिक्लेरेशन देने के बाद से या I agree है, हाँ, I agree को आपको यहां पर क्लिक करना है। देखिए क्लिक हो गया, ये सहमत होना है जी। अब हम सबमिट करने की तरफ बढ़ रहे हैं। तो अप्लाई टू the office, जिस ऑफिस को आपको याद है हमने क्या क्या ऑफिस था, ब्लॉक स्तर पे, सब डिवीजन स्तर पे, डिवीजन स्तर, डिस्ट्रिक्ट स्तर पे। हाँ, तो जहां हमने क्लिक किया था वो यहां पर ऑटोमेटिक आ जाएगा। हमने क्लिक किया था पटना सदर, तो पटना सदर ऑटोमेटिक आ गया। उसके बाद से आपको पता है ये ये कैरेक्टर जो यहां पर शोन है उस कैरेक्टर को यहां पर टाइप कर दीजिए, यहां पर टाइप कर दीजिए, टाइप हो गया। अब सबमिट करना है।
क्लोज मत कर दीजिएगा, रीसेट मत कर दीजिएगा, ये दोनों कर देंगे तो आपका भरा हुआ फिर से भरना पड़ जाएगा, फिर से अप्लाई करना पड़ेगा, फिलअप करना पड़ेगा। सबमिट कीजिए। जैसे सबमिट करेंगे आपका फॉर्म जमा होगा। जमा होने के बाद से आपको एक्नॉलेजमेंट मिल जाएगा, वो आपके ईमेल पर भी एक्नॉलेजमेंट आ जाएगा, आपके एस एम एस में भी आ जाएगा, मोबाइल पर भी आ जाएगा। आपको करना क्या है, सबमिट करने से पहले भरी हुई जानकारी को सबमिट करने से पहले आप ऊपर से नीचे तक एक बार भरी हुई जो फिलअप जानकारी है उसको ध्यान से देखें। कोई भी गलत जानकारी हो उसको एडिट करें और फिर सबमिट करें। आवश्यक दस्तावेज अपलोड करने के लिए अटैच अनेक्सर पर क्लिक करें, दस्तावेज अपलोड करें और फिर सबमिट करें। इनकम्प्लीट सबमिशन नहीं करनी है, रॉन्ग सबमिशन नहीं करने हैं, इसलिए एक बार एडिट कर लीजिएगा। आपका नाम का स्पेलिंग सही है कि नहीं, फादर के नाम का स्पेलिंग सही है कि नहीं, मम्मी मम्मी के नाम का स्पेलिंग सही है कि नहीं, मोबाइल नंबर आपने सही दिया है कि नहीं, ईमेल आईडी आपने सही दिया है कि नहीं, जो आपने सेलेक्ट किया है अपने डिटेल्स वो सही दिए हैं कि नहीं, एक बार अक्षरशः उसको ध्यान से देखना है। जहां जरूरत पड़े करेक्ट कर लीजिए। अगर कहीं पर कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड करने थे, फोटो अपलोड करने थे, नहीं हुए हैं, अपलोड कीजिए। अपलोड करेंगे वो फोटो दिखने लगेगा और सब कुछ ठीक ठाक है, सबमिट कर दीजिए। फिर आवेदन को सफलतापूर्वक जमा करने के बाद आप पावती को डाउनलोड प्रिंट कर लें, वहां पर एक्नॉलेजमेंट आएगा, एक्नॉलेजमेंट को डाउनलोड कर लीजिए। अगर प्रिंटर है तो प्रिंट कर लीजिए और इसे भविष्य में उपयोग के लिए सुरक्षित रखें। इसको आप रेफर करके चेक करेंगे, अपना ट्रैक करेंगे, आप आपका फॉर्म कहां तक गया है, कहां पे अटका हुआ है, कहां प्रोसेस हो रहा है, उसको ट्रैक कर सकते हैं। प्रमाण पत्र जारी होने की प्रतीक्षा करें और दोबारा आवेदन न करें। एक बार अप्लाई कर दिए हैं ना, बस आपके पास एक्नॉलेजमेंट आ गया, हो गया, it is in process. So bar bar apply ना करें। प्रमाण पत्र स्वीकृति पत्र जारी होने के बाद इसे आपके मोबाइल नंबर पर एस एम एस के माध्यम से डाउनलोड लिंक, सो जैसे ही वो इशू होगा ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट, आप जो भी मोबाइल नंबर उसमें दिए हैं उस पर एस एम एस आ जाएगा, जो भी आपने ईमेल आईडी दिया है उसमें लिंक आ जाएगा, डीजी लॉकर में अपने आप आ जाएगा, सर्विसेज सर्विस प्लस इनबॉक्स में के द्वारा भेज दिया जाएगा। कहाँ कहाँ, एस एम एस में आ जाएगा आपके मोबाइल में, आपके ईमेल में आ जाएगा, डीजी लॉकर में आ जाएगा। आप वहां कहीं से भी डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करके अपना फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। इनमें से किसी भी तरीके से अपना प्रमाण पत्र प्राप्त कर सकते हैं। आवेदन की स्थिति देखने के लिए लिंक द्वारा भी आप अपने आवेदन की स्थिति देख सकते हैं। प्रमाण पत्र जब वहीं पर लिंक भी होगा, वहां पर ट्रैक भी कर लीजिए, और अगर बन गया तो वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। एस एम एस तो मिलेगा ही, ईमेल तो मिलेगा ही, डिजी लॉकर में तो होगा ही, वहां से भी सीधे डाउनलोड कर सकते हैं। समय समय पर आपको सेवा की स्थिति, एस एम एस, जो भी प्रोसेस होगा, डेवलपमेंट होगा आपका फॉर्म का, आपको एस एम एस द्वारा अलर्ट दिया जाएगा, ईमेल द्वारा अलर्ट दिया जाएगा। इसलिए यह आवश्यक है कि एप्लीकेशन फॉर्म में ईमेल I D और मोबाइल नंबर सही से भरा जाए, गलत ना भरे, क्योंकि वो आपका ट्रैकर भी है। टाइम टू टाइम जो भी प्रोसेसिंग हो रहा है, जो भी डेवलपमेंट हो रहा है वो एप्लीकेशन का, आपको वो कंफर्मेशन आएगा उस पर, इसलिए सही भरना है, राइट। और जब सब कुछ हो जाए तो आपको ऐसा कोई फॉर्म मिल जाएगा, ऐसा कोई फॉर्म होगा जिसपे बिहार सरकार हो लिखा होगा, कार्यालय का नाम आपने याद है, ब्लॉक लेवल पे, सब डिवीजन लेवल पे, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, और उसके बाद से इसमें प्रमाण पत्र संख्या होगा, किस डेट को इशू हुआ है वो होगा, किस वर्ष के लिए ये इशू हुआ है वो है, और उसके बाद से आपने जो नाम, नंबर, जो कुछ भी भरे हैं ये सब यहाँ पर होगा, आपका फोटो यहाँ पर लगा होगा और यहाँ पर सिग्नेचर होगा। ये सर्टिफिकेट मिल गया, खुश हो जाइए। You are now eligible for ten percent reservation in central government and state government services, even for the admission in school and colleges also, and many more benefits. बस इतना छोटा सा काम करना है, ठीक है। देखिए ऐसा है, ये ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट प्रोसेस जो है इसको जानना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि कई बार एग्जामिनेशन में इसके इससे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कई जगहों पे इंटरव्यूअर ये सब क्वेश्चन पूछते हैं, वो देखना चाहते हैं कि इस व्यक्ति को आता भी है कि नहीं, ये इसके बारे में इसको जानकारी है भी कि नहीं, इसलिए भी इसके प्रोसेस को जानना आवश्यक है। खुद भी जागरूक बनना है, दूसरों को भी जागरूक बनाना है। स्वयं भी जागरूक बनिए, दूसरों को भी जागरूक बनाइए, यही हमारा नागरिक धर्म है। आपका दूसरा channel S G K G two point two two, इसको भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए please keep on enjoying S G K G studies and S G K G two point two two YouTube channel classes. नमस्कार।